आज बनाते हैं बेसन की बर्फ़ी। नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ बेसन की बर्फ़ी और पता नहीं कैसी बनेगी, चलो बनाते हैं। इसके लिए मैंने ये आधी किलो बेसन लिया है राजधानी का, बारीक वाला। और मैंने छान के रख रखा था इसमें, अभी मैंने पलट दिया इसमें। और इसमें मैं डाल रही हूँ देसी घी, आधी किलो के समथिंग ही घी लग गया इसमें, क्योंकि बेसन ना जब ठंडा होता है तो घी ज़्यादा सोखता है और जब गर्म हो जाता है तो घी को छोड़ देता है। ये अच्छे से भुनने के बाद छोड़ता है घी को, जब तक कच्चा होता है ना जब तक तो घी को ये अच्छे से सोखता ही रहता है। और इसी बर्फ़ी के लिए मैं इधर साइड में एक चाशनी बनाने के लिए चढ़ा दूँगी, क्योंकि ये बर्फ़ी है तो चाशनी से ही बनेगी। तो इसके लिए मैंने दो कटोरी चीनी ली है। ये ये चीनी भी समथिंग आधा किलो ही होगी। और इसमें मैं एक कटोरी पानी डालूँगी, जिससे अच्छी सी एक तार की चाशनी बन जाएगी। एक कटोरी पानी डाल दिया मैंने इसमें और ये एक तार की चाशनी मुझे बनानी है। तब तक बेसन भुनेगा जब तक चाशनी भी बन के तैयार हो जाएगी साइड में। और ऐसे मैं बेसन को भी भून लेती हूँ अच्छे से। देखो कितना घी डाला था बेसन ने, सब पी लिया और अभी तो सूखा सूखा सा ही लग रहा है, लग रहा है और घी मुझे इसमें डालना पड़ेगा थोड़ा सा। तो चलिए देखते हैं। देखो मुझे डालना ही पड़ा, थोड़ा सा घी मैंने इसमें डाल दिया है क्योंकि ज़्यादा ही सूखा सूखा सा हो रहा था। और ये आधा किलो बेसन में कम से कम 600 ग्राम के आसपास घी लग गया है। इसे अच्छे से चलाते हुए बस चलाते रहे, लगना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर वो कहीं कहीं ब्लैक दिखता है, वो अच्छा नहीं लगता। और उधर साइड में चाशनी भी बन रही है और इधर मैं बेसन भून रही हूँ। वैसे तो मैंने लड्डू भी बना रखे हैं बेसन के, लेकिन मगर चलो ट्राई करते हैं आज बर्फ़ी बनाने का। देखो ये चाशनी चीनी घुलने लग रही है तो ये मैं बना रही हूँ। बार बार चला दे रही हूँ इसको भी, कभी नीचे लग जाए। अब इधर बेसन को भी बार बार चला रही हूँ, तो दोनों काम एक साथ चल रहे हैं। उधर चाशनी बन रही है एक गैस चूल्हे पे और एक चूल्हे पे बेसन भुन रहा है। और बेसन में भी खुशबू आने लगी है और चाशनी में भी उबाल आ गया है। देखो अच्छे से चीनी एकदम घुल गई है पूरी, लेकिन अभी बनी नहीं है। देखो अब थोड़ी चाशनी बनने की तरफ चलने लगी है, गाढ़ी सी हो रही है, पहले से गाढ़ी हो गई है। देखते हैं थोड़ा सा, लेकिन अभी इसमें तार वगैरह कुछ नहीं बन रहा है, तो अभी इसको और पकाना है हमें। और बेसन भी अब ऑलमोस्ट भुन ही चुका है, देखो काफ़ी ब्राउन हो रहा है ये।
और ये जो ज़्यादा इसमें झाग से आगे हैं, ये मैंने इसमें ना आधा कटोरी मलाई डाली है। वो मैं कैमरे में नहीं कर पाई, मतलब बंद था कैमरा तब मैंने डाल दी इसमें। तो इसमें आप आधी कटोरी मलाई डाल सकते हैं और अगर अगर आपके पास मावा है तो मावा भी डाल सकते हैं। मैंने तो एक मतलब दो किलो दूध की मलाई, दो ढाई किलो दूध की मलाई, एक कटोरी मलाई थी, वो इसमें डाल के इसे अच्छे से भून लिया इस तरह। और ये भुन ही जाता है, हलवा नहीं बनता। कभी आप सोचो कि मलाई डालने से इसका हलवा बन जाएगा, नहीं। ये अच्छे से देखो आप देख रहे हैं, इसमें कण सा आ जाता है, एक जैसे कणी सी आ जाती है ना, अच्छा सा भून के हो गया ये। मैंने खूब अच्छे से भून लिया, इसमें आधी कटोरी मलाई डाल ली थी। तो इधर ये भून के तैयार हो रहा है, उधर देख लेते हैं चाशनी भी एक बार कि चाशनी कैसी हुई है। और देखो चाशनी भी ऑलमोस्ट बन के तैयार ही है। और चाशनी को चेक करने का तरीका आप देखो इस तरह भी देख सकते हैं। एक कटोरी में पानी लें और चाशनी को उसमें ऐसे देखो नीचे डालें तो डलते ही चाशनी चारों तरफ फैल गई है। और हाथ लगा के देखेंगे तो वो घुल जाएगी पानी में। इसका मतलब है चाशनी अभी बनी नहीं है। जब हम चाशनी को इसमें डाल के देखते हैं तो वो बूंद ना एकदम बैठ जानी चाहिए वहीं पे। देखो अभी मैंने डाल के देखी थी, देखो वो बूंद वहीं पे बैठ गई है, ज़्यादा नहीं फैली है। देखो मेरे हाथ के चिपक गई है वो। तो इसका मतलब है चाशनी अब हमारी बन गई है। अब ये कढ़ाई इधर रख लूँगी और ये चाशनी इसी कढ़ाई में पलट दूँगी और जब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये कढ़ाई में नीचे रख के चाशनी पलट के इसमें जब आपको दिखाती हूँ। देखो चाशनी मैंने इसमें पलट ली है सारी उस कढ़ाई की भी। और देखो मैं ना अकेले ही करती हूँ ये सारे काम, वीडियो ऑन करना और बंद करना, तो इसलिए ना नहीं कैप्चर हो पाया डालते हुए, क्योंकि बच्चों की मदद इतनी ज़्यादा मैं लेती नहीं हूँ क्योंकि वो अपने काम में बिजी रहते हैं। देखो ये मैंने थोड़े से काजू काट के रखे थे, वो भी मैंने इसमें ही डाल दिए हैं, क्योंकि अगर हम बाहर से चिपकाते हैं ना तो वो बिखरे बिखरे से फिरते हैं, तो इसलिए मैंने इसमें अंदर ही डाल दिए हैं। तो ये अंदर इसमें अच्छे से सेट हो जाएंगे। और देखो इसने जो बेसन और चाशनी है, कढ़ाई भी छोड़ना शुरू कर दिया इसमें। देखो कितना अच्छा सा जिधर को चमचा घूम रहा है वैसे ही घूम रहा है बैटर। तो ये हमारी जमने के लिए तैयार है। हालांकि मैंने थोड़ा सा लेट जमाया इसको। अभी जो अभी फ़िलहाल इसकी स्टेज है, ये घूम रहा है इसके साथ साथ, इसी स्टेज पे जमा देना चाहिए तो ज़्यादा अच्छी जमेंगी, फिर ये बिखरेंगी नहीं, बिल्कुल भी टूटेंगी नहीं। आज जिस स्टेज पे मैंने जमाया ना उस पर थोड़ी सी टूट गई, लेकिन काम करते करते ही सीखते हैं।
तो जो गलती मैंने करी वो आप ना करें। देखो मैंने अब इस समय जमाया है इनको, तो अब ये थोड़ी सी बिखरनी सी शुरू हो गई थी, मतलब थोड़ी टाइट हो गई थी, लेकिन आप थोड़ी पतली सी जमा देंगे तो भी ये जम जाएगी। नेक्स्ट टाइम जब मैं बनाऊंगी तब ऐसे ही बनाऊंगी। तो मैंने एक थाली में घी लगा रखा है और इसमें मैं ये आधा बैटर निकाल लूँगी और फटाफट इसको, ये जमना स्टार्ट हो गया था, मुझे काफ़ी तेज़ी से करना पड़ा ये सारा प्रोसेस, और ये एकदम ही जम गई, पाँच मिनट में एकदम जम के एकदम बढ़िया कटिंग होकर तैयार होगी। तो आप इस तरह इनको कर लें और एक कटोरी की मदद से इन्हें प्लेन कर दें। ऐसे ही मैं एक थाली में मैंने जमा दिए हैं, अब दूसरी थाली में भी मैं अच्छे से इन्हें जमा दूँगी। देखो ये काफ़ी टाइट हो गया था बैटर, और अगर मैं इसको थोड़ा पहले जमा देती ना तो अच्छे से फैल जाता है ये कढ़ाई इसमें पर थाली में। बस मुझसे दो मिनट का वो हो गया। और ये वही कटोरी है जिससे मैंने इसमें मलाई डाली थी, ये मैं उससे थोड़ा सा इसको प्लेन कर रही हूँ क्योंकि गर्म है तो हाथ से तो हो नहीं पा रहा था। चम्मच की सहायता से मैं किनारे भी इसके थोड़े से प्लेन से कर दूँगी। अरे आप एक तरह कह सकते हैं ये लड्डू या बर्फ़ी एक जैसे ही हैं, besan ke laddoo कह लो या बर्फ़ी कह लो, क्योंकि उस वो ये चीनी से बने हैं, वो बूरा से बनते हैं, बस इतना ही फ़र्क है और कुछ नहीं ज़्यादा। इसको भी मैं कटोरी से थोड़ा प्लेन सा कर दूँगी। अरे काफ़ी टाइट हो गई थी, ऊपर से मैं इस पर काजू वगैरह नहीं लगा पाई क्योंकि वो फिर बिखरे हुए ही फिरते हैं, तो इसलिए मैंने नहीं डाले हैं। ये बिल्कुल किनारे भी इसके मैं कोशिश कर रही हूँ कि प्लेन कर दूँ। और देखो ये पाँच ही मिनट हुए हैं इनको इसमें डाले हुए और ये जम के तैयार हो गए हैं। अभी मैं आपको इनको कट करके दिखाती हूँ। और कट करने के साथ साथ ये निकल भी रही थी, मतलब चिपकना विपकने का कोई मतलब नहीं, कट करी तुरंत ही ये निकल गई थी। देखो कितनी इजीली कट हो रही है। अभी मैं आपको निकाल के भी दिखाऊंगी एक पीस। और आप जो मतलब इस तरह काटते हैं कि जो बिल्कुल फ्रेश पीस है वो अलग हो जाएंगे और जो ये साइड में थोड़ा सा टूटा हुआ पार्ट है ये अलग हो जाएगा। कटिंग आप इस हिसाब से कर लें। जो सर्व करनी है आपको वो साफ पीस सर्व हो जाएंगे और जो वैसे ये चूरा सा है वो वैसे काम आ जाएगा। मतलब आपको पता है मीठा तो घर में निकलते बढ़ते सब बच्चे खा ही लेते हैं। देखो ये बिल्कुल फ्रेश पीस है। देखो मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ से निकाल के साइड से। देखो एकदम कितने बढ़िया पीस निकल रहे हैं इसके। बनी तो बहुत अच्छी है, एकदम टेस्टी सी और एकदम करारी भी बनी है। ऐसा नहीं है कि भाई चिपचिपी है या कुछ है।
लीजिए जी, ये बन गई है बेसन की बर्फ़ी, बहुत अच्छी बनी है। और देखो ये ये थोड़ी सी जो टूटी हुई थी वो मैंने अलग कर दी है। और ये देखो इस तरह आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है। बीच में इसमें काजू दिखाई दे रहे हैं। ये थोड़ा सा इसका चूरा हो गया था, मैंने अलग रख दिया है। और ये मैंने बनाई है, साहब आए हुए हैं उनके लिए। और अभी मैंने दो दिन पहले बनाए थे besan ke laddoo, देख सकते हैं आप। इसकी रेसिपी भी मेरी channel पे है, मैं लिंक दे दूँगी नीचे, आप चेक कर सकते हैं। और बनाई थी मठरी, ये भी दो दिन पहले बनाई थी। अब अभी बाहर गया है तो उसके लिए बनाया था, उसको दिया था, लेकिन ये थोड़े कम बचे थे तो मैंने साहब के लिए थोड़ी सी बर्फ़ी भी बनाई है बेसन की। तो बताइएगा आपको कैसी लगी। अब बनाइए, और कोई गलती होगी वो तो इग्नोर करना प्लीज़। तो देखते रहिए मेरी वीडियो।
और बना के देखना। मिलती हूँ अपनी और किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते और सभी को बाय बाय।